हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग जानेंगे PARADISE LOST की SUMMARY BOOK- 11। तो ध्यान रखिए इस बात को कि अगर आपको पहले की कहानियाँ नहीं पता है बुक 1 से लेके 10 तक, तो प्लीज़ जाइए हमारे चैनल को विजिट कीजिए और देख लीजिए सारे के सारे वीडियो, और फिर आप इसके साथ अच्छे से लिंक कर पाएंगे बुक नंबर 11 से। तो इस कहानी में क्या है, गॉड जो है वो एडम और ईव का प्रे सुन लेते हैं। वो लोग नीचे से प्रेयर कर रहे थे भगवान को और भगवान उनकी बातें सुन लेते हैं और अपने बेटे को कहते हैं, पुकारते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा वक्त आ चुका है। ह्यूमन काइंड, इंसानों ने जो, अ, पाप किया है उस पाप को विनाश करोगे तुम ही, पाप का जो विनाश है वो तुम ही करोगे। और साथ ही साथ बाकी सारे एंजल्स को बुला लेते हैं हेवन में, जो भी जहाँ भी थे, जहाँ भी प्लेनेट का रखवाली कर रहे थे, उन सबको बुला लेते हैं। तो आप सभी को पता होगा मैंने माइकल के बारे में भी पिछली कहानियों में कहा है। तो माइकल होता है वहाँ का जनरल कमांडर समझ लीजिए। तो भगवान माइकल को जिम्मेदारी देते हैं कि आप जाइए और एडम और ईव को एस्कॉर्ट कीजिए, क्या कहाँ ले जाने के लिए, पैराडाइज से बाहर निकालिए उन्हें। मतलब आपकी ड्यूटी है कि आप जाके उन्हें बाहर निकालेंगे पैराडाइज से। क्योंकि माइकल को क्यों कहा, क्योंकि वो उन लोगों ने डिसोबे किया है, भगवान को नहीं माना है। और ये भी कहने कहते हैं कि उन्हें जाके समझाओ कि अपनी जो बाकी ज़िंदगी पड़ी है उसे अच्छे से बिताना, एक मोरल लाइफ होना चाहिए, उद्देश्य करके अपनी भक्ति को संपूर्ण रखे, पूरे तरीके से भगवान के प्रति न्यौछावर हो जाए, और डेथ के बाद उनसे वो मिलेंगे जब उनकी मौत हो जाएगी। और गॉड अलाउ करते हैं माइकल को शो करने के लिए एक विजन, मतलब उसे एक, आ, इमेज दिखाया जाए उसके ब्रेन में कि आने वाला जो जनरेशन है वो कैसा होने वाला है, मतलब फ्यूचर दिखाएंगे। कौन? माइकल दिखाएंगे। किसको? एडम को। ध्यान रखिएगा। और जब माइकल यहाँ आते हैं पैराडाइज में, तब एडम को बहुत अच्छा लगता है। उन्हें लगता है, एडम को लगता है कि भगवान ने उसकी बात कम से कम सुनी तो है, वो पूरी तरीके से नाराज़ नहीं है। और अब वो क्या कहते हैं आके, वो कहते हैं ईव को, you will be the mother of human kind. आप ह्यूमन काइंड मतलब इंसानियत की माता होंगी, आगे जाके आपको माता बनना होगा। और, अ, इस बात पे उसे बहुत ही ख़राब लगता है कि उसे बनना पड़ेगा। She don't want to take the responsibility, वो नहीं देना चा-, लेना चाहती थी, मगर वो गॉड को डिसोबे भी नहीं कर सकती है। और जब माइकल उन्हें कहता है कि तुम्हें PARADISE LOST छोड़ के जाना होगा, तो वो दुखी हो जाते हैं दोनों ही, खासकर एडम। तो माइकल उन्हें कहता है कि ज़्यादा दुखी मत हो जाओ, क्योंकि तुम चाहे तो कहीं भी रह के भगवान की प्रार्थना, उनकी उपासना कहीं से भी कर सकते हो। अब माइकल क्या करते हैं, माइकल ईव को सुला देते हैं, अपनी जादुई शक्ति से ईव को सुला देते हैं और एडम को लेके चले जाते हैं एक हिल के टॉप में, एक पहाड़ की ऊंचाई पे चले जाते हैं और उसे इसीलिए लेके जाते हैं ताकि वो उसे फ्यूचर दिखा पाए, क्योंकि भगवान ने कहा है कि एडम को जाके उसका फ्यूचर दिखाओ।
तो जब फ्यूचर दिखा रहे होते हैं तो उसे क्या दिखता है? उसे दिखता है दो इंसान एक दूसरे के साथ मारपीट कर रहे हैं और एक ने दूसरे को मार दिया, जान से मार दिया। तो ये दोनों कौन थे? ये दोनों है केन एंड एबल। ये कौन है? ये इन्हीं के बच्चे हैं, आपस में झगड़ा कर रहे हैं, भाई भाई, और एक दूसरे को मार रहे हैं। एक ने दूसरे को मार ही दिया, मतलब एक ने दूसरे की हत्या कर दी। तो ये सब देखने के बाद एडम पूछता है माइकल से, क्या इसका कोई ऑल्टरनेटिव है? तब माइकल उन्हें जवाब देते हैं कि हाँ है, तुम अपने भगवान को हमेशा ओबे करो, मान के चलो भगवान को। तब अब आते हैं नेक्स्ट विजन क्या था, अगला उन्होंने क्या फ्यूचर दिखाया। उन्होंने दिखाया कि नारी एवं पुरुष डांस कर रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, मतलब ये बहुत ही एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे लोग मौज मस्ती कर रहे हैं। तो ये देख के एडम को लगता है कि शायद ये बहुत ही पॉजिटिव साइड है उसके विजन का, यानी वो सोच रहा है कि हर चीज़ तो बुरी नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ अच्छा होगा, तो ये उसी में शामिल है, हर कोई मज़े कर रहे हैं। तो माइकल कहता है कि नहीं, ये वो नहीं है जो तुम सोच रहे हो, ये सारे के सारे जो लोग नाच गा रहे हैं, मज़ा कर रहे हैं, ये सारे के सारे एथेइस्ट हैं, मतलब वो लोग भगवान को नहीं विश्वास करते, भगवान पर विश्वास नहीं करते हैं। तो इससे क्या होगा, ये सारे के सारे लोग मरेंगे, इन्हें इनकी मृत्यु हो गई, और इनकी जो मृत्यु होगी तो ये हेल में जाएंगे। अब आते हैं तीसरे विजन में। तीसरा उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि एक बड़ी सी आर्मी है, वो वॉर कर रही है और सिटीज़ पे सिटी को दखल कर रही है। बहुत ज़्यादा वायलेंट है, सब के सब लोग एक दूसरे को मार रहे हैं, युद्ध कर रहे हैं। तो यहाँ क्या होता है, सीन थोड़ा सा चेंज होता है, सिन और डेथ की तरफ जाते हैं। सिन और डेथ हमसे क्या करवाएगा? पाप करवाएगा, ठीक है, फिर हमारी मृत्यु होगी। तो पाप कैसे करेंगे हम लोग? अगर डांस करेंगे, हम लोग गेम खेलेंगे, हालांकि बहुत जन को परेशानी हो रही है ये सुनते हुए, मगर मिल्टन ने ऐसा लिखा है, मैं भी क्या करूं। तो अगर हम मौज मस्ती करते हैं तो हम पाप करते हैं, ऐसा यहाँ का कहना है। तो ठीक तो नहीं है, मगर हमें तो ये बुक पढ़ना है, तो बुक में ऐसा ही दिया हुआ है। तो अगर हम मौज मस्ती करें तो हम पाप कर रहे हैं, और लड़ाई झगड़ा करें तो भी पाप करें, तो इससे हमारी डेथ होने वाली है, हम लोग मरने वाले हैं। मतलब आप युद्ध करेंगे, डांसिंग करेंगे, सेक्स करेंगे तो वो पाप है, पता नहीं कैसे मगर है। हाँ, युद्ध करना पाप है, ये तो सही बात है, मगर बाकी जो कहा है कि अगर आप मौज मस्ती करते हैं तो पाप है, अगर आप सेक्स कर रहे हैं तो पाप है, ये मानना थोड़ा मुश्किल है। यहाँ सवाल तो आते हैं। और फिर बताते हैं एक लंबे समय के बाद दुनिया में एक सिंगल व्यक्ति आएगा जो लोगों को प्रीच करेगा, मतलब भक्ति समझाएगा, मतलब कैसे प्रे किया जाए, मतलब शुभ शुभ चीज़ सिखाएगा, वो अच्छी अच्छी बातें लोगों को कहेगा और ईवल को स्टॉप करने की कोशिश करेगा। मगर ये लोग इग्नोर करेंगे, उनकी बातें कोई नहीं सुनने वाला है, ठीक है। तो वो He goes to a mountain and construct. तो वो क्या करेगा, वो माउंटेन में चढ़ेगा और क्या बनाएगा, एक बहुत बड़ा बोट बनाएगा, जहाज बनाएगा, जाइंट बोला गया है यहाँ पे, जाइंट बोट। तो जाइंट बोट बनाएगा और उसमें वो सारे के सारे एनिमल्स की एक एक जोड़ी उठाएगा और अपनी फैमिली को रखेगा। तो ये है कौन? ये है भैया नोहा। तो नोहा की कहानी अगर आप जानते हैं तो आप लिंक कर पाएंगे इसके साथ। तो दुनिया जब पाप से भर जाएगी तब नोहा वहाँ पे सारे के सारे पेयर्स उठा लेगा जानवरों का और अपनी फैमिली को उठा लेगा, और बाकी जो बचे रहेंगे वो सारे के सारे वाइप्ड आउट हो जाएंगे, मतलब वो बह जाएंगे, गंदगी साफ हो जाएगी। तो इस प्रकार भगवान पृथ्वी को क्लीन कर देंगे, पाप से मुक्त कर देंगे। और इस फ्लड के बाद यानी बाढ़ जब ख़त्म हो जाएगी तब एडम को एक रेनबो दिखाई देता है और उस विजन के बाद वो रेनबो देखता है। रेनबो देखने के बाद गॉड उसे बोलते हैं कि इसके बाद और मुझे कभी भी फ्लड लाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, मतलब सब तो साफ हो ही चुका है। तो इसके बाद एडम जो है कहता है, एडम कहता है कि अब हम दुनिया में रह के ही भगवान को प्रे करेंगे, उनकी पूजा अर्चना करेंगे, मतलब उन्हें ओबे करेंगे, डिसोबे नहीं करेंगे जैसा हमने किया था। जो एप्पल हमने खा लिया था, एप्पल या कहीं कहीं से अलग फ्रूट कहा गया है, तो जो भी आप मानते हो उसको उन्होंने खा के भगवान का निरादर किया था, उन्हें डिसोबे किया था। तो इसी के साथ साथ बुक 11 की समाप्ति यहीं पे हो जाती है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि नए नए वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। और एक बार मैं कह, कह दूं कि अगर आपको ये कहानी यहाँ तक समझ नहीं आई है तो इस ग्यारहवें बुक को और एक बार सुन लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।